Welcome to my YouTube channel zero to pi classes. बच्चों, आज हम लोग हाई स्कूल के विज्ञान में देख सकते बच्चों, यहाँ पर साइंस में हम लोग यहाँ पर पेपर का सॉल्यूशन निकालेंगे बच्चों। देख सकते हैं त्रैमासिक परीक्षा 2024 है बच्चों, त्रैमासिक है बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। कक्षा 10, यहाँ पर विषय विज्ञान है बच्चों। समय यहाँ पर दिया गया बच्चों यहाँ पर 2 घंटे और पूर्णांक यहाँ पर दिए गए बच्चों 50 अंक का, ठीक है बच्चों। यह त्रैमासिक परीक्षा है, याद रखिएगा, ठीक है बच्चों। जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पेपर है बच्चों, यहाँ पर बोर्ड परीक्षाओं की दृष्टि से, इसलिए आप इसको बहुत अच्छे से समझिएगा बच्चों और हल करिएगा और याद रखिएगा बच्चों, ठीक है। देख सकते हैं बच्चों, पूर्णांक यहाँ पर 50 है, समय 2 घंटा, कक्षा 10, विज्ञान है विषय बच्चों, साइंस है और त्रैमासिक परीक्षा 2024 है बच्चों। यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, पहले नोट करके दिया है बच्चों, देख सकते हैं करा है सभी प्रश्न करना अनिवार्य है बच्चों, जो भी प्रश्न दिए हैं इन्हें सभी को करना है। और पहला दे रहा है बच्चों यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है बच्चों, क्या है आपका बहुविकल्पीय प्रश्न है, ठीक है। इसमें से पहला क्वेश्चन देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर क्या करा है, करा है यहाँ पर पहला पारदर्शी, यहाँ पर पारदर्शक माध्यम है और ये चार विकल्प दिख रहे हैं बच्चों। इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या है बच्चों, कह रहा है यहाँ पर पारदर्शक माध्यम है। इन चारों विकल्पों में से कौन सा पारदर्शक माध्यम है बच्चों? यहाँ पर लकड़ी है, लोहा है, कि घिसा हुआ कांच है, कि कांच है बच्चों। पारदर्शक का मतलब आप समझ रहे हैं बच्चों, जो आर पार दिखाई देते बच्चों, ठीक है। क्या हो बच्चों, जो आर पार अच्छे से दिखाई दे बच्चों, उसे हम लोग पारदर्शक माध्यम बोलेंगे। तो इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तो आप समझ रहे हैं, लकड़ी हो नहीं सकता है बच्चों, लोहा नहीं हो सकता है, घिसा हुआ तो यहाँ पर हो जाएगा बच्चों पारभासी जिसको कहते हैं, तो इसका यहाँ पर विकल्प आपका हो जाएगा बच्चों चौथा ही, यहाँ पर कांच हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? कांच हो जाएगा आपका पारदर्शक माध्यम, ठीक है बच्चों। दूसरा क्वेश्चन पर आते हैं बच्चों, यहाँ पर कह रहा है एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, तो वक्रता त्रिज्या क्या होगी बच्चों? वक्रता त्रिज्या पूछा है बच्चों। तो आप जानते हैं बच्चों, यहाँ पर फार्मूला आप अच्छे से याद किए होंगे बच्चों, या आप जानते हैं बच्चों यहाँ पर होता है एफ यानी फोकस दूरी बराबर यहाँ पर आर बट्टा में टू, फोकस दूरी बराबर यहाँ पर वक्रता त्रिज्या बट्टा में 2 होता है। तो फोकस दूरी यहाँ पर दिया है बच्चों 20, और वक्रता त्रिज्या पूछ रहा है बच्चों तो यह कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ से गुणा करेंगे तो बीस गुना के यह चालीस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या बच्चों, इन चारों विकल्पों में से आप देख सकते हैं, इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर हो जाएगा बच्चों यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से चालीस सेंटीमीटर। क्या आंसर हो जाएगा बच्चों, चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी चौथा विकल्प हो जाएगा, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चों। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन में बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं, कह रहा है यहाँ पर एक को उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 12 सेंटीमीटर है। ठीक है बच्चों, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी कितनी है, 12 सेंटीमीटर है। दर्पण की उत्तर, यहाँ पर उत्तर पृष्ठ की त्रिज्या होगी, यहाँ पर वक्र पृष्ठ की त्रिज्या का बात कर रहा है बच्चों, यहाँ पर फिर वही बात है बच्चे, यहाँ पर वक्र पृष्ठ की त्रिज्या पूछ रहा है बच्चे, यहाँ पर देख सकते हैं उत्तल दर्पण है, तो मैं आपको फार्मूला बता दिया हूँ बच्चों, एफ बराबर आर बटा में टू रखेंगे तो फोकस दूरी फिर दिया है बच्चों एफ बराबर, तो आर बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ टू एफ हो जाएगा, तो टू एफ यानी दो गुणे बारह, यानी बारह दूना क्या कितना हो जाएगा बच्चों, चौबीस सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी विकल्प नंबर कौन सा है बच्चों, यहाँ पर चौथा विकल्प हो जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर अगले क्वेश्चन पर बढ़ते बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं चौथा क्वेश्चन क्या कर रहा है। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं बच्चों। तो आप अध्ययन कर रहे हैं बच्चों zero to pi classes के चैनल पर, यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के साथ कंसेप्ट बाय कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों, इसलिए आप zero to pi classes के परिवार से जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्यूरी हो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इससे पहले की वीडियोज के प्ले लिस्ट मिल जाएंगे बच्चों, वहाँ से आप जाकर बोर्ड परीक्षाओं की बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर चौथा क्वेश्चन देख सकते थे बच्चों, संयुग्मी फोकस संभव है, और ये चार विकल्प दिए गए बच्चों, इन चारों विकल्पों में से क्या आंसर हो जाएगा बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों बोर्ड परीक्षाओं की दृष्टि से, इसको आप अच्छे से याद रखिएगा बच्चों। ठीक है, इस क्वेश्चन को अच्छे से याद रखिएगा। संयुग्मी फोकस की बात कर रहा है बच्चों, इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर हो जाएगा बच्चों, इन चारों विकल्पों में से यह आपका आंसर है बच्चों अवतल, यहाँ पर अवतल दर्पण में। ठीक है बच्चों, किसमें होता है यहाँ पर संयुग्मी फोकस संभव है केवल अवतल दर्पण में, याद रखिएगा बच्चों। किसमें होता है बच्चों, अवतल दर्पण में ही संयुग्मी फोकस संभव है और किसी में नहीं हो सकता है बच्चों। ठीक है, इस तरह से अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि वायु में प्रकाश की चाल होती है। ठीक है बच्चों, वायु में प्रकाश की चाल होती है बच्चों, और आप अच्छे से जानते हैं बच्चों यहाँ पर यह कितनी होती है बच्चों इन चारों विकल्पों में से, जल्द बताइए बच्चों, यहाँ पर वायु में प्रकाश की चाल कितनी होती है, कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, आप जानते हैं। यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आप जानते हैं बच्चों वायु में प्रकाश की चाल होती है तीन गुणे दस का पावर आठ यहाँ पर मीटर पर सेकेंड। ठीक बच्चों, यहाँ पर निर्वात की बात करें बच्चों, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है बच्चों? तीन गुणे दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड होती है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर तो क्या हो जाएगा बच्चों इन चारों विकल्पों में से? तो आपका आंसर हो जाएगा बच्चों इसका पहला ही यहाँ पर देख सकते हैं, यह हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से आपका पहला ही हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं तीन गुणे दस का पावर यहाँ पर पाँच, ठीक है बच्चों, तीन गुणे दस का पावर पाँच किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा बच्चों, तीन गुणे दस का पावर पाँच किलोमीटर पर सेकेंड यहाँ पर हो जाएगा आपका पहला ही विकल्प हो जाएगा वायु में प्रकाश की चाल, ठीक है। छठवें क्वेश्चन पर आते हैं बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं छठवां क्या कह रहा है, कर कि मानव में जनन होता है, यानी किस प्रकार का लैंगिक जनन मानव में होता है बच्चों? लैंगिक जनन होता है, अलैंगिक जनन होता है, कायिक जनन होता है, या आप कह सकते हैं बहुखंडन द्वारा होता है, ठीक है बच्चों। मानव में किस प्रकार का लैंगिक जनन होता है बच्चों? तो जल्द बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ठीक है। देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर विकल्पों को, इन विकल्पों में से आपका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है बच्चों, जल्द बताइए इसका आंसर। तो मानव में आप जानते हैं बच्चों आंतरिक निषेचन होता है, यानी मानव में यहाँ पर होता है बच्चों लैंगिक जनन। क्या होता है बच्चों? मानव में लैंगिक जनन होता है, याद रखिएगा, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चों, मानव में लैंगिक जनन होता है, ठीक है बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं करा है मानव में उत्सर्जन अंग है, ठीक है बच्चों। इन चार विकल्पों में से कौन सा यहाँ पर शरीर का अंग है जो मानव में उत्सर्जन अंग कहलाता है बच्चों? देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से आपका विकल्प दिए बच्चों, यहाँ पर हड्डी दिया है बच्चों, ब्रेक दिया है, हृदय दिया है बच्चों, पेट दिया है। उत्सर्जन यानी जो बेकार पदार्थों को उत्सर्जित करते हुए बाहर निकालते हैं बच्चों। इन चार विकल्पों में से आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चों, आप पर क्या हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं इन चारों विकल्पों में से, तो यह हो जाएगा आपका बच्चों इन चारों विकल्पों में से मानव में उत्सर्जन है आपका किडनी, ठीक है बच्चों, क्या है आपका किडनी है बच्चों, उत्सर्जन अंग जिसको कहते हैं, यानी यहाँ पर ब्रेक है बच्चों, क्या कहलाता है उसे, ब्रेक या किडनी कहते हैं बच्चों, जो मानव में एक उत्सर्जन अंग है, ठीक है बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चों, इस तरह से दिया है, ठीक है बच्चों। यहाँ पर आठवां क्वेश्चन करा है, अमीबा में जनन होता है बच्चों, अमीबा में किस प्रकार का जनन होता है बच्चों? यहाँ पर देख सकते हो चार विकल्प दिए गए बच्चों, इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या है बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चों, याद रखिएगा। इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, जल्द बताइए, ठीक है।
तो अमीबा में आपका जनन होता है बच्चों, इन चारों विकल्पों में से आप कह सकते हैं कि वह दो भागों में बंटकर यहाँ पर जनन करता है बच्चों, दो भागों में टूट जाता है, ठीक है बच्चों। तो इन दो यहाँ पर चारों विकल्पों में से आपका आंसर हो जाएगा बच्चों पहला ही द्विविखंडन के द्वारा। अमीबा में कैसा होता है बच्चों? द्विविखंडन के द्वारा यहाँ पर जनन की प्रोसेस होता है बच्चों, ठीक है बच्चों, इस तरह से यहाँ पर तो आप अध्ययन कर रहे थे बच्चों zero to pi classes के चैनल पर। यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के साथ कंसेप्ट बाय कंसेप्ट करे जा रहे बच्चों, इसलिए आप zero to pi classes के प्रोसेस से जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्वेरी हो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या इससे पहले की वीडियोज के प्लेलिस्ट मिल जाएगा बच्चों, वहाँ से आप जाकर बोर्ड परीक्षाओं की बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं। और जो भी क्यूरी हो बच्चों, ठीक है, आप जिस टॉपिक से आपको क्यूरीज हो आप उस यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए बच्चों, वह क्यूरीज यहाँ पर जल्द से जल्द समाधान करा दिया जाएगा। या जिस टॉपिक का भी को वीडियो चाहिए बच्चों कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बच्चों। यहाँ पर देख सकते हैं कह रहा है प्लेनेरिया में जनन होता है बच्चों, ठीक है, यह वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी की दृष्टि से बच्चों। करके प्लेनेरिया में जनन किस प्रकार से होता है बच्चों देख सकते हैं, जल्द बताइए बच्चों। यहाँ पर प्लेनेरिया में किस प्रकार का जनन होता है बच्चों, यहाँ पर जल्द बताइए। यहाँ पर विकल्पों को देख सकते हैं, ये चार विकल्प दिख रहे होंगे बच्चों। यहाँ पर प्लेनेरिया में किस प्रकार का जनन होता है और ये चार विकल्प हैं, जल्दी बताइए बच्चों। इन चारों विकल्पों में से क्या आपका आंसर हो जाएगा बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों। यहाँ पर जल्द बताइए। तो यह दो भागों में टूट जाता है बच्चों, ठीक है, और दोनों भाग अलग अलग, यानी कह सकते हैं कि यदि उसका कोई भी अंग कट जाता है तो वह पुनः निर्माण कर लेता है बच्चों, ठीक है। वह क्या करता है बच्चों, पुनः निर्माण कर लेता है और वहां से एक नया जीव बना लेता है। यानी आप कह सकते हैं बच्चों इन चारों विकल्पों में से उसे हम लोग पुनरुद्भवन क्षमता कहते हैं बच्चों, जो उत्पन्न करता है, ठीक है, और उसे एक नए जीव की निर्माण होती है बच्चों। तो इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर क्या है बच्चों, यहाँ पर पुनरुद्भवन की क्षमता उसके अंदर पाई जाती है कह सकते हैं, ठीक है। और जनन दो भागों में होने की वजह से द्विखंडन कह सकते हैं बच्चों, द्विविखंडन कह सकते हैं, ठीक है। दसवें क्वेश्चन पर बढ़ते हैं बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, बोर्ड परीक्षाओं की दृष्टि से अच्छे से याद रखिएगा बच्चों। यहाँ पर कह रहा कि केंद्रक नहीं होता है बच्चों, कि इसमें केंद्रक नहीं होता है, जल्द बताइए बच्चों। यहाँ पर देख सकते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं करा कि केंद्रक किसमें नहीं होता है बच्चों, और ये चार विकल्प दिए बच्चों, आरबीसी में नहीं होता है, कि डब्ल्यूबीसी में नहीं होता है बच्चों, कि डीएनए में नहीं होता है, कि कोशिका में नहीं होता है, किसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है बच्चों, याद रखिएगा। तो इन चार विकल्पों में से आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, तो इन चारों विकल्पों में से आपका आंसर है, ये देख सकते हैं इस तरह से।
यहाँ पर केंद्रक नहीं होता है बच्चों आरबीसी में, ठीक है बच्चों, आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है, ठीक है बच्चों, और सभी में केंद्रक पाया जाता है, आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता बच्चों, याद रखिएगा। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, पहला ही हो जाएगा आपका, या विकल्प आपका दसवें में आपका पहला ही विकल्प हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आपने अध्ययन के बच्चों zero to pi classes के चैनल पर, और यहाँ पर हमने बहुविकल्पी क्वेश्चनों का सोल्यूशन निकाला बच्चों, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे बच्चों यहाँ पर लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर। अगले क्वेश्चन पर पढ़ सकते हैं बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं करा है अति लघु उत्तरीय प्रश्न में करा पहला बच्चों देख सकते हैं करा कि प्रकाश क्या है, प्रकाश किसे कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं बच्चों, यहाँ पर प्रकाश किसे कहते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर आंसर बच्चों यहाँ पर करा है प्रकाश वह भौतिक साधन अथवा कारण है जिसके द्वारा हम वस्तुओं को देख सकते हैं, ठीक है बच्चों, जिसके द्वारा वस्तुओं को हम लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। अर्थात प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो हमारे दृष्टि ज्ञान को क्या करती है बच्चों, जागृत करती है। इस तरह से आप समझ सकते हैं। या प्रकाश के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर लिख दिया गया है जिसके द्वारा किसी वस्तुओं को अंधेरे कमरे में हम लोग जब आंखों को खोलते हैं तो किसी वस्तु को स्पष्ट देख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से यह अन्य ऊर्जाओं, यहाँ पर ऊर्जाओं का रूपांतरण होता है, ठीक है। इस तरह से आपका समझ सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़कर देखते हैं बच्चों इस तरह से यहाँ पर जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, देख सकते हैं इस तरह से। अगला कर है बच्चों यहाँ पर कर रहा है, देख सकते हैं अभिसारी प्रकाश पुंज तथा अपसारी प्रकाश पुंज किसे कहते हैं बच्चों। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं इसको। यहाँ पर समझ सकते हैं बच्चों, यहाँ पर अभिसारी यानी यहाँ पर देख सकते हैं कन्वर्जेंट के बारे में है। कर कि यदि सभी प्रकाश की किरणें किसी एक ही बिंदु पर मिल रही हो तो उसे अभिसारी प्रकाश पुंज कहते हैं बच्चों। किसी एक बिंदु पर आकर मिलती हैं। इस तरह से मान लीजिए कि कोई किरणें है और यहाँ पर कोई बिंदु है पी मान लेते हैं बच्चों, और यहाँ पर जब मिल रही है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, अभिसारी कहेंगे। अपसारी किसे कहेंगे बच्चों, तो यदि प्रकाश की किरणें किसी एक बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है तो उसे अपसारी यहाँ पर कहेंगे बच्चों। अपसारी यानी इस तरह से चित्र में देख सकते हैं बच्चों, इस किरण पी से यह बाहर की ओर निकलते हुए प्रतीत हो रही है बच्चों, तो इसे हम लोग अपसारी किरण पुंज कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों इसे, अपसारी किरण पुंज कहेंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है बच्चों। चलिए ऐसे बढ़ते हैं आगे। अगले यहाँ पर कह रहा बच्चों अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण किसे कहते हैं बच्चों, देख सकते हैं अवतल दर्पण किसे कहते हैं, उत्तल दर्पण किसे कहते हैं। इस तरह से देख सकते हैं इसका उत्तर बच्चों क्या रहा है यहाँ पर अवतल दर्पण यानी कनकेव मिरर करा है कि यदि कोई यहाँ पर गोलीय खंड पर पॉलिश इस प्रकार की जाए कि उसके अवतल पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन हो तो इस प्रकार बने दर्पण को अवतल दर्पण कहते हैं बच्चों।
उत्तल में समझ सकते हैं यहाँ पर करा है, यदि गोलीय खंड पर पॉलिश इस प्रकार की जाए कि उसके उत्तल पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन हो तो इस प्रकार बने दर्पण को उत्तल दर्पण कहते हैं और चित्र में समझ सकते हैं बच्चों। यानी धंसे वाले स्थान से जब प्रकाश की किरणें बाहर की ओर निकलती है तो उसे अवतल दर्पण, और उठे हुए जब यहाँ पर देख सकते हैं उठे हुए भाग से प्रकाश की किरणें जब टकरा कर बाहर आती है तो उसे अवतल दर्पण कहते हैं बच्चों। इस तरह से आप समझ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं, चित्र भी यहाँ पर समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर कह रहा है कि लेंस किसे कहते हैं। लेंस क्या होता है बच्चों, देख सकते हैं इसको, देख सकते हैं लेंस के बारे में बच्चों कह रहा है कि दो पृष्ठों से घिरा पारदर्शी माध्यम जिसके दोनों पृष्ठीय गोलीय हो अथवा एक पृष्ठ गोलीय एवं यहाँ पर समझ सकते हैं, और एक पृष्ठ यहाँ पर कह रहा है कि दूसरा पृष्ठ समतल हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, लेंस कहते हैं। उसे हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, लेंस कहेंगे। अगला क्वेश्चन पांचवा देख सकते हैं बच्चों, कह रहा है कि दीप्त प्रकाश स्रोत तथा अदीप्त प्रकाश स्रोत के बारे में लिखना है बच्चों। देख सकते हैं इस तरह से दिया है, यहाँ पर दीप्त प्रकाश स्रोत क्या होता है और अदीप्त क्या होता है। देख सकते हैं इसका यहाँ पर कह रहा है, यहाँ पर दीप्त अदीप्त के बारे में, यहाँ पर ल्यूमिनियस और नॉन ल्यूमिनियस के बारे में कह रहा है। जो वस्तुएं स्वयं प्रकाश का उत्सर्जन करती है उन्हें हम लोग दीप्त या प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे सूर्य है, लालटेन है, मोमबत्ती है, यहाँ पर विद्युत बल्ब है इत्यादि कह सकते हैं बच्चों। और अदीप्त किसे कहते हैं बच्चों, तो जो वस्तुएं स्वतः प्रकाश का उत्सर्जन नहीं करती बल्कि प्रदीप्त वस्तुओं के प्रकाश से आपतित होती है या प्रकाशित होती है या आपतित होने पर दिखलाई देती है, उसे हम लोग अदीप्त वस्तुएं कहते हैं बच्चों। जैसे चंद्रमा है, पृथ्वी है, मेज है, कुर्सी है, इस तरह से बच्चों यहाँ पर आप समझ सकते हैं। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहा है अति लघु उत्तरीय प्रश्न में यहाँ पर सजीव किसे कहते हैं बच्चों। बायोलॉजी का यह पोर्शन है बच्चों, देख सकते हैं सजीव किसे कहते हैं, धमनी तथा शिरा में अंतर क्या है, लैंगिक जनन अलैंगिक जनन क्या है, टेस्टोस्टेरॉन के कारक क्या है बच्चों, और श्वसन किसे कहते हैं। इस तरह से क्वेश्चन दिए है बच्चों। तो आप अध्ययन कर रहे हैं बच्चों zero to pi classes के चैनल पर, यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के साथ कंसेप्ट बाय कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों। इसलिए आप zero to pi class के पूरा साथ जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्वेरी है बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे तो बच्चों यहाँ पर कह रहा है सभी जीवधारियों में जिनमें आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति होती, इनके शरीर शारीरिक कुछ क्रियाएं चलती रहती है, उन्हें हम लोग जीवित, जो जीवित रहने के लिए आवश्यक होती है, ठीक है बच्चों, उन्हें जीवित रहने के लिए आवश्यक होती है और सतत चलने वाली प्रक्रियाओं को ही हम लोग जैविक प्रक्रियाएं कहते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पर पोषण है, श्वसन है, परिवहन यहाँ पर या परिसंचरण कह सकते हैं, उत्सर्जन है, वृद्धि है, नियंत्रण है, समन्वय है, प्रजनन है। ये जो भी है बच्चों यहाँ पर ये सिर्फ सजीवों में ही होता है। तब कह सकते हैं कि सजीव में ही मूलभूत अभिक्रियाएं होती है और इन्हीं की आवश्यकता होती है, आधारभूत की आवश्यकता होती है। उस प्रकार को ही जीवों को ही हम लोग सजीव कह सकते हैं। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप समझ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर सजीव समझ रहे हैं बच्चों, जो जीवित हो बच्चों। ठीक है, अगले यहाँ पर था बच्चों, यहाँ पर कह रहा कि धमनी तथा शिरा में अंतर बताना था बच्चों। धमनी किसे कहते हैं या शिरा किसे कहते हैं, दोनों में अंतर बताना है। तो अंतर देख सकते हैं बच्चों, धमनी में कह रहा कि धमनी की दीवारें मोटी, पेशीय, अधिक लचीली और न ही पिचकने वाली होती है धमनी में। लेकिन शिरा में क्या होता है बच्चों, कह रहा है यहाँ पर शिरा जिसकी दीवारें पतली, कम पेशीय, न के बराबर लचीली और पिचकने वाली होती है। ठीक है बच्चों, या यहाँ पर शिरा में है। आगे फिर कह रहा है कि इसमें कपाट होता है। धमनी में क्या होता है बच्चों, कपाट नहीं होता। धमनी में कपाट नहीं होता है बच्चों। लेकिन याद रखिएगा यहाँ पर शिरा में बच्चों इनमें कपाट होता है। ठीक है, आगे देख सकते हैं कह रहा है धमनी में इनमें रक्त अधिक दाब और झटके के साथ तेजी से बहता है, लेकिन शिरा में कह रहा है बच्चों इसमें रक्त कम दाब व धीमी गति से बहता है। ठीक है बच्चों, कम दाब व धीमी गति से बहता है। धमनी में आ जाएंगे, इसकी लसिका या यहाँ पर देख सकते हैं इसकी गुहा संकरी होती है क्योंकि इसकी दीवार मोटी होती है। ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर शिरा में कह रहा कि इसकी गुहा चौड़ी होती है क्योंकि दीवार इसकी पतली होती है, इसीलिए। यहाँ पर समझ सकते हैं यहाँ पर बच्चों धमनी में कह रहा है पल्मोनरी धमनी के छोड़कर शेष सभी धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है। और शिरा में आ जाइए, पल्मोनरी शिरा को छोड़कर सभी शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है बच्चों। इस तरह से यहाँ पर अंतर समझ सकते हैं और देख सकते हैं बच्चों, इस तरह से दिया है। ठीक है, अगला देख सकते बच्चे यहाँ पर कह रहा था लैंगिक जनन तथा अलैंगिक जनन के बारे में बताना है बच्चों। चलिए देख सकते हैं इसको। अलैंगिक जनन यहाँ पर समझेंगे बच्चों, कह रहा कि इस प्रकार के जनन में दो लिंगों की आवश्यकता नहीं होती, इनमें जीव स्वतः गुणित होते हैं। अलैंगिक जनन की जो विधियां होती है बच्चों विभिन्न प्रकार की होती है। ठीक है, अलैंगिक जनन की विधियां विभिन्न प्रकार की होती है बच्चों। यहाँ पर समझ सकते हैं द्विखंडन। ठीक है बच्चों, द्विखंडन है, मुकुलन है, खंडन है, बीजाणु जनन है, कायिक प्रवर्धन है। यहाँ पर पत, पत्तियों का रोपण है बच्चों, यहाँ पर ये सभी अलैंगिक जनन में आते हैं। ठीक है, लैंगिक जनन देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर कह रहा है लैंगिक जनन की क्रिया उसी जाति के दो भिन्न भिन्न लिंगीय यानी नर एवं मादा जीव के बीच अथवा किसी पौधे के यहाँ पर दो भिन्न भिन्न लिंगीय भागों के बीच में होता है। ठीक है बच्चों, दो यहाँ पर लिंगीय भागों के बीच में होता है। और जीव का भ्रूण भी दो प्रकार की कोशिकाओं, जिन्हें हम लोग युग्मक कहते हैं, के द्वारा प्राप्त होता है बच्चों, ठीक है। इसे हम लोग लैंगिक जनन ही कहते हैं, ठीक है। देख सकते बच्चों, श्वसन किसे कहते हैं? तो यह एक जैविक क्रिया है जो केवल सजीव जंतुओं में ही होता है। यह कई चरणों में संपन्न होने वाली एंजाइमों द्वारा नियंत्रण होने वाली जटिल क्रिया है। इसके द्वारा ऊर्जा कई चरणों में मुक्त होती है। ऊर्जा का अधिकांश भाग एटीपी के रूप में संचित रहता है। इस तरह से आप समझ सकते हैं, यानी कह सकते हैं कि किसी जीवधारी द्वारा वायु से ऑक्सीजन प्राप्त करने तथा कार्बन डाइऑक्साइड वायु में मुक्त करने की क्रिया को ही हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? सांस लेना या श्वसन कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो आप अध्ययन करते थे बच्चों zero to pi classes के चैनल पर। यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के साथ कंसेप्ट बाय कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों। इसलिए आप zero to pi classes के पूरे साथ जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी करिए बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगले क्वेश्चन पर बढ़ेंगे बच्चों, कह रहा है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देख सकते हैं बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षाओं की दृष्टि से। इसमें पहला कह रहा है बच्चों, मेंडल के प्रथम नियम का वर्णन कीजिए बच्चों। मेंडल के प्रथम नियम का वर्णन करना है बच्चों। यहाँ पर देख सकते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से देख सकते हैं बच्चों। यहाँ पर मेंडल का नियम, प्रथम नियम, जिसको हम लोग कहते हैं बच्चों प्रभाविता का नियम, ठीक बच्चों, क्या कहते हैं उसे? प्रभाविता का नियम कहते हैं। और इसमें है पौधे युग्मनज के विभाजन और वृद्धि के विकास से बनता है। इनमें पौधों के प्रत्येक लक्षण के दो वैकल्पिक रूप होते हैं बच्चों, ठीक है। इस तरह से उदाहरण के रूप में ले सकते हैं बच्चों का कि मटर के युग्मनज में फूल के रंग के दो विकल्प रूपी होंगे, जैसे लाल और सफेद। ऐसे प्रत्येक रूप को ही, ठीक बच्चों, ऐसे प्रत्येक रूप को ही हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, यहाँ पर प्रत्येक रूप को व्यक्त करने के लिए युग्मनज में एक इकाई पाई जाती है। मेंडल ने इन इकाइयों को ही फैक्टर कहा था बच्चों, ठीक है। या और परंतु यहाँ पर अब इसके नाम किसे जाना जाता है बच्चों, जीन के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से कह सकते हैं यहाँ पर नियम को कि जब परस्पर विरोधी लक्षणों वाले दो शुद्ध जनकों के बीच संकरण कराया जाता है तो उनकी एफ वन संतानों में, एफ वन पीढ़ी में, एफ वन संतानों में एक लक्षण परिलक्षित दिखाई देता है या होता है बच्चों, ठीक है, तथा दूसरा लक्षण दिखाई नहीं देता। दूसरा लक्षण क्या होता है बच्चों, दिखाई नहीं देता, उसे ही हम लोग प्रभावी लक्षण तथा जो दिखाई नहीं देता उसे ही हम लोग अप्रभावी लक्षण कहते हैं। यह मेंडल का प्रथम नियम है बच्चों। इस तरह से आप समझ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है बच्चों, इस तरह से आप समझ सकते हैं उसको। इस तरह से आपका दिया रहेगा यहाँ पर, जो दिखाई देता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, यहाँ पर प्रभावी लक्षण, और जो नहीं दिखाई देता है उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं, ठीक है बच्चों, इस तरह से आपका।